नमस्कार, मैं हूँ प्रभू चावला, तीखी बात में आज बारी है देश के वारिज्य मंत्री आनन्शर्मा की कि चक्रवियू से बाहर आएंगे चक्रवियू उन लोगों का है जो या देश के किसान के भोगता के हित को नहीं समझते या जिन्होंने नीती पड़ी नहीं यह सही है कि कुछ लोग उतेजित होंगे अशंकाओं के कारणा पर सरकार को हर हित को देखना है और उसी में संतुलन बना कर बात करनी है पर आपको पता रहा कि आप चक्रवियू में गुसरे है जो आपने गुसरे कोशिकी कि को ने इसके अभी मन्यू आप बन गए जो यह निरने सोच कर किया गया यह निरने रात और रात का निरने नहीं है यह देश की परिस्तितियों को देखते हुए भोगता के संग्ठन लगो उद्योग के संग्ठन कुटीर उद्योग के संग्ठन उसके साथ साथ बड़ी संस्थाएं राजियों की सरकारें और संस्था की समीतिने भी इस पे आपने सबसे बात की मैं ने देखा आप पर सवाल यह है कि इतनी जल्दी जैसे आपने अगर द उनको लगता है देश इतमें उनको समय नहीं आता क्या संगे प्रणाली है ये एक enabling policy है जो राज्य सरकारों का अधिकार है जो इसको चाहे जो ना चाहे अब लागू तो राज्य करेगा आपकी यूपीय सरकार है कांग्रस सरकार तो नहीं है ना ट्रेड लाइसेंस राज्य सरकार देगी है ये तो तो लगता नहीं कि आपने सब को consult करना चाहिए तक काम आपने अच्छा किया लोग कहते है पर जल्दी में किया बिलकूर इसमें ना तो जल्दी में है और ये कहना कि देखिए consultation का क्या परक्रिया ये सही है कि हमारी ये coalition की सरकार है पर इता जरूर है जहां तक मेरा प्रश्न है इस प्रक्रिया में मैंने इसको स्वहम देखा है हर राज्य से बात हुई है ये भी सही है कि पश्चिम बंगाल में लेफ्ट फरंट की सरकार थी इसलिए मैंने ये जरूरी सोचा कि हमारे जो वहां की मुख्यमंत्री है मेरी पुराने सहयोगी रही है जी कि उनसे जाकर बात करें मैंने बात जरूर करी बात करने का ये मतलब मैंने कभी नहीं कहा कि रजामंदी हो गई ये मैंने कभी नहीं कहा हमने मैंने पूरी प्रिष्ट भूमी बताए कि भारत जैसा देश क्रिशी प्रत्धान है जो दुनिया का दूसरे नंबर है हमारा खाद्यान के उत्पादन में फल और सबजी के उत्पादन में और फल और सबजी का 40 प्रतिशत वेस्ट होता है क्योंकि हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है कोल स्टोरेज नहीं है वेर हाउसे नहीं है जो थोड़े से कोल स्टोरेज है 80% केवल आलू को रखने के लिए उसमें चला जाता है किसान को अपनी कीमत का सही मुल्य नहीं मिलता और उसके साथ साथ उप भोगता तक जब पहुँचता है जो किसान ने एक रुपे में जाए ये उनको बताया आपने साथ को प्रमिशन देदी कि अपनी करूँ के अगर 30 में से 25 स्टेट को पनाने का बाता है डेके मैं इसमें नहीं जाता कि आज कितनी स्टेट्स करेंगे और आज के 5 साल के बाद कितनी स्टेट्स आपस में प्रतिस परदा में होंगी कि हमारे यां भी आजब कर देदी आपक्ष भी पक्श की बात नहीं की, ममताजिबी तो हमारी सरकार का हिसा है, जब हमने कहा कि उनका अधिकार है जिसका हम सम्मान करते हैं, पर मेरा एक प्रश्ण है, कि वो राज्य जो चाहते हैं, कि उनको बंचित कर दिया जाए, ये बात अलग है, कि वो पांच राज्य है या दस राज्य हैं, छोटे हैं या बड़े हैं, हम फेडरल कंट्री हैं, आज बीजेपी कहती है कि बीजेपी रूल स्टेट्स में नहीं लाना चाहते हैं, वही बीजेपी जब सत्ता में थी, एंडिये की सरकार ने, उन्होंने कैबिनेट नोट तयार कर दिया था, वो तो नोट जो बढ़ा है आगे, वो उसकी जो चर्चा है, कि प्रेजडेंट्स एड्रेस में कहा गया, ये सारी बाते अगर सांसद मांगेंगे, हम सांसद को बता देंगे, पर मैं इस वाद विबाद में नहीं पढ़ना चाहता कि उन्होंने क्या किया, उनकी क्या सूच थी, उस ने कहा है, कि हम बिल्कुल मजबूत है, प्रतिबद है, तो अब क्या आपने उनसे इंक अंसर्ट किया था, जब उनका लेटर हो रिकॉर्ड है, विड़ा नहीं किया, उनने बोला भी नहीं इसके बारे में, आपको यार है न, वो लेटर आपने होगा है, ये चर्चा की बा आप कहा है, कमला जी के समय से चर्चा चल रहे हैं, उनके बारे मुझे एक चीज मालूम है, कि हमने इसमें चर्चा करी, ये कोई इसमें महमत भहिद मेरा नहीं है, कि दो राए नहीं होंगी, दो राए हैं, पर एक साथ, मेरी ये भी सोच है, कि कोई भी जो बड़ा काम नहीं है, ये हमारी जनमत का एक हिस्सा है, पर मुझे आज तक कोई एक प्रधान मंत्री, कोई एक मंत्री, ऐसा खुशकिस्मत में नहीं देखा, कि जो सर्वसमती से कोई काम कर पाएं, जिस तरह से काम सहमती आप बना सकते हैं, सर्वसमती आप नहीं बना सकते हैं, सर्वसम कानुन कर नाइब इसका कोई प्रेशिडेंट है कि पॉलसी डिसप्रूज होई है पार Clemen पिविजेपी जो कर रही है विपाक्ष लेफ्ट ए पहली बार तो है में 1985 में 1985 में सबर दस विरोध हुआ राजीव गांधी का जब उन्होंने कंप्यूटराइजेशन की बात की देश में हरताल हुई ये प्रचार हुआ कि ये तो हमारे बच्चे बच्चियों का भविश्य खतम कर दिया इन्होंने कंप्यूटर काम करेगा एक कंप्यूटर बीस आदमी का काम करेगा तब ये प्रचार हुआ था ये नहीं आज कंप्यूटर तो है आज आई टी के क्षेतर में भारत जो दुनिया का लीडर है आई टी एनेबल सर्विसीज का 65 प्रतिशत हिस्सा भारत के पास है 1991 में डॉक्टर मनमोहन सिंगी वित्मंत्री थे जब उधारी करण हुआ अर्थिक सुधार आए तब कहा कि अभी तो दुबारा पूरा देश गुलाम हो जाएगा इस्ट इंडिया कंपनी आ जाएगी वो तो नहीं हुआ भारत बढ़ गया तेजी से आगे भारत की जो कंपनी है आज वो विदेश की कंपनी है खरीद रही है भार निवेश कर रही है नहीं एविएशन सेक्टर खोला देखिए बीजेपी पारलेमेंट को पहले इनोंने किस नहीं किसी चीज़ पर रोका है वो अपोजिशनल काम है डोकना अर्चीज को अडवाने जी 38 दिन तक यात्रा करके आए तो काले धन की बात को लेकर रोका मुद्रा स्विती की बात को रोका अब सारी बात भूल गए नहीं आपने डाइवड कर दिना एक चाल खेली कि ब्लै कर दिश की अंदर जो पुलिटिकल डिस्कोर्स है वो बदला है वरना सिर्फ डिस्कोर्स जो है ऐजेंडा दूसरे लोग बना है सरकार ने नीती के माध्यम से एक टनी आज़ए इंडिया को अब आटेंडा है डिवलब्मेंट की तरफ लिया है वह तो हमारी हमारी कमिट्मे आपको पार्लिमंट जाने से क्यों डर लगता है जग आपके बाद मजोटी नहीं है क्या पार्लिमंट की देखिए पहले एक बार्लिमंट का फैसला जब होता है अगर संसद चल रही है पार्लिमंट इस इंसेशन तो मिनिस्टर की जिम्मारी है कि स्टेट्मेंट को पार्लिमंट में रखें जो हमने रखा और जो सांसद हैं उनका अधिकार है उस पे चर्चा करें सांसदों से उनका अधिकार विपक्ष ने चीन लिया चर्चा नहीं होने देते हैं अगर जेन्मन मुशिन मानने तो क्या आप लाउड में प्रोइडेड है अधिकार क्शेत्र लोकसभा की स्पीकर का है मैं इस पे कोई टिपनी नहीं करूँगा आप तैयार है के नहीं मैं इस पे टिपनी नहीं करने को तैयार थे किस रूल के तहत है जहां तक बनियादी आपसे एक बात कहना चाहता ह² कि इस विशे पे संसत के अंदर चर्चा हुई है लोकसभा में भी राज्यसभा में भी कमेटी आफ सेक्टरीज ने 22 जुलाई को अपनी से फारशें दी थी रेक्मेंडेशन उनकी बैठक हुई कैबिनेट सेक्टरी ने चेर किया तीन अगस्त को संसद में ये बात उठाई बीजेपी ने वो राज्यसभा के रिकॉर्ड में है मैंने उसका विस्तरि जवाब दिया हमने ये भी बताया कि ये नीती आएगी हमने ये भी बताया कि इस नीती का स्वरूप क्या होगा इसमें 100 मिलियन डॉलर मिनिमम होगा 50% गाउं में लगेगा 30% तो अगर ये कहना कि संसद को मालूम नहीं था संसक तो सब पता था अगर जब सदन में बात आएगी सारी बास पेश्ट हो जाएगी आपका सोचना है उनकी अपनी राय है इस विशे में उनकी रिजर्वेशन्स हैं पर अगर ये सोचना कि वो बीजे पी और लेफ्ट फरंट के साथ हैं सरकार के विरोध में वो नहीं होने वागा आपके खिलाब वोट नहीं करेंगे आपको लगता है आपके देश के अंदर कोई भी ऐसी परिस्थिती बनेगी जिसे राज रहती का स्थिरता हो और कोई चिंता की बात हो पर मैं आपकी कॉंग्रेस पार्टी आपके साथ है कि नहीं है नसे जी का नाम लेए किको इस विशे सरकार के विशे पर कम बोलती है कि सरकार के उपर छोड़ते थी हैं देखिए सुनिया जी हमारी अध्यक्षा हैं और हमारा ये करतब बनता है कि उनको जानकारी जरूर दे कि सरकार अगर कोई बड़ा कदम उठाती है पर सुनिया जी सरकार के जो काम है उसमें इंटरिफेन नहीं करती हैं उनकी एक बात सपच्ट थी कि एक किसान का छोटे किसान का उसका ध्यान रखा जाए कोई भी नीती अगर बनती है और दूसरा जो हमारा छोटा उद्योग है जो माइक्रो और स्मॉल एंटरप्राइज़स है उनका विशेश रूप से कहूंगा कि जो 30% का ये जो प्रोविजन है ये उनके सुझाव के बाद ही हमने विचार करना शुरू किया कि ऐसा होना चाहिए एक बार बता लोग कहते हैं ये भी चार्ज है कि आपने अमेरिका के प्रेशर में वहाँ पर बिल्कुल गलत आप वहाँ पर सड़ल नी आए वहाँ से मनमौन सिंगी ऑबामा को बना खबर में देखा होगा आपने मैं अपनी तरफ से नहीं कर रहा है ये कोई बात उसके बाद सड़ल ली आगर कि आने शवाँ जे पहले छे साल से काम कर रहे है ये लोगों से कंसर्ट कर रहे थे कम मिले बाली में बाली तीन अगस्त के बाद हुआ था पहले हुआ था नहीं आपका जो बाली से पहले कैबिनेट नोट चला गया था इंटर मिनिस्टियल कॉंसलिटेशन कंप्लीट तो आपर रही चार्ज गलत है ना बेबुनियाद है और शरारत पूरून है देखिए किसानों के सारे संगठन देश में इसके पक्ष में बोल रहे है तो बहुल्य वोटर्स में किसका है मैं प्रश्ट पूछना चाहूंगा कि अगर किसान का लाब होता है उससे चुनाव में नुकसान कैसे होगा वो भोगता का लाब होगा उससे चुनाव में नुकसान कैसे होगा और किसान कितने हैं तो देश के अंदर सतर करोड किसान है ने एक मिनट आप देश की बात करने हैं यूपी की बात करने हैं तो छोटे दुकांदार को कहा उसका हित हुआ है भारत में आठ हजार शहर है आठ हजार एक शहर और महानगर उसमें से केबल उन शहर महानगरों में महानगरों में जहां दस लाग से उपर की अबादी है वो के जब यहां पर सिंगल ब्राइंड रीटेल आया तो कहा कि आपका जो विग जो से शॉपल स्टॉप है बंद हो जाएंगे कोई बंद नहीं हुआ गुर्भ पर इसमें रिवाइज करेंगे कुछ आप, जो एक बात लगे आप, देखेंगे यह आप, जो नीती है, इसमें पहले देख लिया जाए कि कैसे लागू होती है, और इससे लाब होगा, एक करोर्ण रोजगार एक साल में पैदा होगा, आप से तकी बात करूँ, आख जो हो गया, एक बार पथर की लखीर होगी नए पथर की लखीर की बात नहीं, अब से चर्चा करके चिन्तन करके, सोचके और जो देश के हित्में है, जो किसान के हित्में है, उनुद El Fler нас Camarco नहीं को मैं इक को इसकोंप नहीं है स्थितिस पश्ट हो जाएगी सरकार भी रहेगी और नीटी भी रहेगी और विपक्ष जो है पूरी तरह से एक्सपोज होगी चलिए हम आपको देखें हमारे स्टूडियो में आए बहुत बहुत धन्यवाद तो ये थी आज की तीखी बात तीखी बात का ये कायर करम आपको कैसा लगा आप अपनी राए हमें इमेल के जरीए भी भेज सकते हैं अगले हफ़ते हाएगी बारी किसी और हस्ती की और उनसे हम करेंगे तीखी बात इसी चैनल पर इसी थमें तब तब के लिए प्रभू चावला का नमस्कार